ओम शांति। तो आज की मुरली में शिव बाबा हमें क्या पढ़ाने वाले हैं? ठीक है, शिव बाबा हमें आज पढ़ाएँगे, आ, हमें फील कराएँगे कि जो हम अभी अभी तक सोच रहे थे कि श्री कृष्णा के द्वारा ही आ, Gita ज्ञान अमृत हमें मिला है, वो गलत है। आ, भगवान हमें अभी आ, बताते हैं कि भगवान ने जिस तन के द्वारा सच्ची Gita ज्ञान अमृत दिया, ठीक है, जो दिव्य प्रवेश भगवान ने किया था, आ, वो वो तन कृष्णा का नहीं था। यहाँ हम कृष्णा माना किस तन की बात कर रहे हैं? ब्रह्मा बाबा, ठीक है। ब्रह्मा बाबा ने आ, के द्वारा भगवान ने बेसिक नॉलेज जरूर दिया था, लेकिन भगवान ने उनके द्वारा आ, Gita ज्ञान अमृत नहीं दिया, जो अभी भगवान हमें दे रहे हैं ना, कंप्लीट नॉलेज Gita का, वो उनके द्वारा हमें प्राप्त नहीं हुआ था। ठीक है, तो भगवान देखो इसके बहुत सारे कारण आपको यहाँ इस क्लास में सुनने को मिलेंगे। ध्यान से सुनेंगे तो कितने सारे भगवान हमें कारण बता रहे हैं, जिससे हमें अभी हमारी जो मान्यताएँ हैं, है ना, अभी भगवान बुद्धि को वॉश कर रहे हैं, तो धीरे धीरे हम क्लीन करें, उसको रिप्लेस करें ओरिजिनल मान्यता से। ठीक है, तो आप उसको ध्यान पूर्वक सुनिए। ठीक है, तो आप आत्मिक स्थिति का पहले अभ्यास करें, स्वमान करें, कोई भी स्वमान ले लीजिए, है ना। मैं एक शुद्ध पवित्र आत्मा हूँ, बस एक ही विचार को एंजॉय करें, बहुत अच्छी तरीके से उसका आनंद ले आत्मा देखकर, बाकी सब चीजों को एक बाजू में रख दे और वही विचार से आप पूरा आनंद उसी विचार के आधार पर लेना चालू करें। यकीन करेंगे कि मैं आत्मा, ये पवित्र आत्मा हूँ, तो आएगा आनंद। ठीक है, आम, और फिर बाप शिव बाबा को तो याद करना है ना हमें, वही तो है जो हमारी आत्मा को पवित्र करते हैं। तो अच्छी तरीके से दृष्टि ले लीजिए। ठीक है, आम, और फिर अभी उसके बाद के हिसाब से आपको पॉइंट नोट करना है जो भी आप सुनते हो। ठीक है, और ये एक मोटिवेशन का पॉइंट है आपके लिए। मैं हिंदी इंग्लिश दोनों है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं रख दूँगी, लेकिन अभी मैं सिर्फ हिंदी का आपके सामने रख रही हूँ। ठीक है, तो देखो बहुत अच्छी बात बताई है कि मुरली जो होती है, ठीक है, जैसे हमने लास्ट टाइम बात की थी ना, दुआएँ दो दुआएँ लो, है ना, तो दुआएँ दो दुआएँ लो, उसके लिए तो शुद्ध संकल्प चाहिए, है ना। शुद्ध संकल्प हमें आ, हमारे सब व्यर्थ संकल्पों को समाप्त करेगा। ठीक है, तो यहाँ जैसे बहुत अच्छी तरीके से बताते हैं कि शुद्ध संकल्प की शक्ति का विशेष अनुभव अभी व्यर्थ संकल्पों को सहज समाप्त कर देती है। ठीक है, हमें ही नहीं, जैसे देखो बहुत ब्यूटीफुल चीज बताई है, न सिर्फ अपने व्यर्थ संकल्प लेकिन आपके शुद्ध संकल्प दूसरों के प्रति भी शुभ भावना शुभकामना के स्वरूप से परिवर्तन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये अभी शुभ संकल्पों की, की का स्टॉक और शक्ति कैसे जमा होगा? ठीक है, हमें मुरली सुनना होगा रोज। ठीक है, मुरली सुनेंगे तो ही हो सकता है। मुरली एक खजाना है पवित्र विचारों का, है ना। भगवान हमें जो भी सिखाते हैं समझाते हैं, अगर हो वो सब चीज हमने समझने की कोशिश की, है ना। कोई लोग कहते हैं कि बस धारणा ही हमें सुननी है, ये सब ज्ञान की बातें हमें, हमें नहीं सुननी है या फिर इंटरेस्ट नहीं आता है। तो देखो इसको एक उदाहरण से हम समझते हैं। ठीक है, तो उदाहरण ये है कि किसी को पानी में जाने से डर लगता है, ठीक है, तो कोई उनको कन्विंस करता है कि कोई लाइफ जैकेट पहन लो, ठीक है, आप पानी में डूबोगे ही नहीं, ठीक है, आम, किसी भी तरीके से, तो, तो वो इंसान कन्विंस हो जाता है, लाइफ जैकेट पहन लेता है, ठीक है, तो पानी में जाकर वो बहुत खुश हो जाता है, ठीक है, आ, पानी में आ, जाकर उसको बहुत खुशी महसूस होती है, ठीक है, तो और वो अच्छे अच्छे संकल्प भी करने लगता है, ठीक है, अरे वाह पानी बहुत अच्छा है, आ, अच्छा लग रहा है, वहाँ सब ऐसे गेम्स वगैरह भी खेली जाती है, तो सब लोग रहते हैं, बातचीत होती है, तो उनको बहुत अच्छा लगता है, अच्छे अच्छे थॉट्स आते हैं, ठीक है, I love being in the water, मुझे बहुत अच्छा लगता है पानी में रहना, लेकिन तो ये सब जो अच्छे संकल्प तो आए, है ना, लेकिन अच्छे संकल्प उनके मन को खुश करने के लिए उसका बेस क्या था, है ना, उसका बेस उसका जो लाइफ जैकेट था। अगर लाइफ जैकेट कोई निकाल दे, ठीक है, तो लाइफ जैकेट ही उसका बेस है जिसके आधार पर उसको सिक्योरिटी महसूस होती है, ठीक है, उसके आधार पर शुद्ध संकल्प आते हैं, ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट है हर समय आ, हमें शुद्ध संकल्प अगर करना है, ठीक है, हम भी यहाँ वही है ना, हर चीज हम करने में कहीं ना कहीं से तो डर रहे हैं, ठीक है, तो वो डर को कैसे मिटाए? हमारा पैराशूट, सॉरी, हमारा लाइफ जैकेट क्या है? ये मुरली तो है, है ना, ये मुरली हमारी लाइफ जैकेट है। अगर लाइफ जैकेट पहना होगा, मुरली सुननी होगी, आ, सुनी होगी, तो हमें आ, कहीं ना कहीं से तो शुद्ध संकल्प आ ही जाएँगे, ठीक है, इसीलिए यहाँ बोला है, ठीक है, कि मुरली के हर पॉइंट को शक्ति के रूप में जमा करना है, हमें शुद्ध संकल्प की शक्ति को बढ़ाना है, तो मुरली सुनेंगे तो ही हमारी शुद्ध संकल्प की शक्ति को बढ़ा पाएँगे हम, ठीक है, हम हर समय कार्य में लगा पाएँगे, ठीक है, तो इसीलिए हमें इस पे अटेंशन देना है, ठीक है, संकल्प शक्ति को बढ़ाने के लिए मुरली रोज सुनना है, ठीक है, और स्टॉक जमा करना है। तो ये पॉइंट को हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख देंगे, ठीक है। अम, अभी धारणा के हिसाब से हमने आ, वो तो हमने बोला ही था, राइट, ब्लेसिंग देना है, ब्लेसिंग लेना है। तो बाबा का एक यहाँ आ, एक वार्तालाप में किसी ने पूछा था, उसका यहाँ आ, मुझे याद आया इसलिए डाला है, इसका हिंदी वर्जन नहीं है, वार्तालाप का नंबर नहीं पता है, लेकिन बाबा ने, किसी ने पूछा था शिव बाबा को, ठीक है, आ, तो आ, कैसे करना है, हमें किस आधार पर हम ब्लेसिंग दे सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। तो बाबा ने कहा था कि आ, कल्याणकारी भावना रखनी है, है ना, feeling of benevolence towards everyone, ठीक है। आत्मिक स्थिति में हम अगर रहेंगे तो इजी हो जाएगा, ठीक है। आम, तो देह भान से हम नीचे गिरेंगे, आत्मिक स्थिति से ऊंचे उठेंगे, ठीक है। तो आम, हमें ये सोचना है कि आम, आ, कि हम बड़े भाई हैं, है ना। तो छोटे, जैसे बड़े भाई को छोटे भाई के प्रति आम, थोड़ी दया भावना आ जाती है ना, तो हम भी आत्मा आत्मा सब आत्मा आत्माएं हैं, राइट। तो कोई आत्मा जैसे ज्यादा मैच्योर होती है तो बड़ा भाई कह सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आम, ये हम याद रखेंगे, ठीक है, तो हम आसानी से ब्लेसिंग दे पाएंगे, ठीक है। तो ये ये भी एक युक्ति है। चलो, बेस्ट विशेस, ठीक है। अगेन सब लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। मैं अगर भूल भी जाऊं तो आपको अभी ध्यान में रखना है कि सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही रहेगा, ठीक है। अगर कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। ओम शांति।